हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel LevelUp Government Job Preparation में। आज हमने current affair के साथ में स्टैटिक पॉइंट नहीं रखे हैं। आज हमने current affair को पहले क्वेश्चन और उनके आंसर आपको पहले ही बता दिए हैं और ताकि आपको बाद में टेस्ट दे सके, ठीक है। टेस्ट आपको सेल्फ टेस्ट है, आपको सारे क्वेश्चंस के मैं आंसर्स उसमें भी आपकी हेल्प करूँगी, लेकिन उनके ऑप्शंस आपको ऐसे मिल जाएँगे, पर आपको पाँच सेकंड का ब्रेक लेना है और उस पाँच सेकंड के अंदर आपको इस आंसर को सोचना है, क्योंकि current affair आपको रिसेंटली मैं एक्सप्लेन करूँगी और उसके क्वेश्चन और आंसर्स क्विज के फॉर्म में आपको खुद को कमेंट सेक्शन में बताना है कि आपको पंद्रह में से कितने मार्क्स लास्ट पाए हैं, ठीक है। तो ये है आज की current affair की वीडियो। तो उम्मीद करती हूँ आपको हमारी current affair की वीडियो अच्छी लगती होगी। तो अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe जरूर करें, क्योंकि इससे क्या होगा कि हमें हमारे चैनल की व्यू, रीच ये सब बढ़ेगी। और अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो शाम के पाँच बजे मैं इनकी पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप में भेज दूंगी और आप टेलीग्राम ग्रुप का आपको जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की current affair की वीडियो। देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। Who has authored the book titled Presidential Year? तो प्रेसिडेंशियल ईयर प्रणब मुखर्जी ने लिखा है, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। तो आपको ये पेपर के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि प्रेसिडेंशियल ईयर किसने लिखा है? प्रणब मुखर्जी ने। और इन्होंने ये बुक रिलीज कब होनी है? उनके बर्थडे में, जो कि है इलेवेंथ ऑफ दिसंबर, ठीक है। इलेवेंथ ऑफ दिसंबर में प्रेसिडेंशियल ईयर की बुक रिलीज होगी, ठीक है। यह प्रणब मुखर्जी ने लिखा है। और प्रणब मुखर्जी हमारे कौन से नंबर ऑफ प्रेसिडेंट थे, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँ, क्योंकि अगर आपने हमारी पिछली current affair की वीडियो देखी है तो आपको इसका आंसर पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया ने ब्लॉक किया है how many mobile apps on September second 2020? India blocked how many mobile apps on September second 2020? तो 118 इसका आंसर है। याद रखिएगा कितना है, 118, 118 ऐप इंक्लूडिंग पबजी, जो कि सितंबर 2 2020 में उन्होंने इंडिया ने अभी बैन किया है, ठीक है।
नेक्स्ट current affair है हमारा, which nation has refused to join W H O led international efforts to develop and distribute the COVID nineteen vaccine. तो इसका आंसर है USA. United States of America ने साफ मना कर दिया है कि वो डब्ल्यू एच ओ के कोई भी जो एफर्ट्स होंगे या वैक्सीन को लेके उसमें वो कॉपरेट नहीं करेंगे। वो डायरेक्ट कंट्रीज के साथ हेल्प करेंगे, लेकिन वो डब्ल्यू एच ओ के साथ मिलके कोई फर्दर अब काम नहीं करने वाले हैं। ठीक है, नेक्स्ट current affair है हमारा, Who became the first Indian to enter the second round of Grand Slam singles event in the last seven years? तो इसका आंसर है सुमित नगल। सुमित नगल पहले इंडियन है जो कि second round of Grand Slam single event में पार्टिसिपेट करने वाले हैं in around last seven years. ठीक है, ये आंसर आपको याद रखने हैं क्योंकि अभी रिसेंटली ही मैं आपको ये ही इसी वीडियो के अंदर आपसे क्वेश्चन पूछूँगी और आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which state has developed has decided to set up exclusive anti electricity theft police station. तो इसका आंसर क्या है? उत्तर प्रदेश। ठीक है, उत्तर प्रदेश ने डिसाइड किया हुआ है कि वो anti electricity theft police station setup करेगी। नेक्स्ट current affair है हमारा, which Indian renewable energy company has been ranked the world's number one solar capacity in solar capacity. तो इसका सही आंसर क्या है? अदानी ग्रीन। ठीक है, अदानी ग्रीन इंडिया की रिन्यूएबल एनर्जी कंपनी है जो कि वर्ल्ड के नंबर वन सोलर कैपेसिटी में रैंक करती है। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शन में आता है। ठीक है, तो ये आपको क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन, एक ये फिफ्थ वाला क्वेश्चन, क्योंकि देखो जो इलेक्ट्रिसिटी है एंड जो हमारा पहला क्वेश्चन है, जो हमारा पहला क्वेश्चन यहाँ पे पड़ता है कि ये जो प्रणब मुखर्जी हैं, इनका जो बुक, जितनी भी इन्होंने बुक लिखी है अभी तक, जो मैंने पिछले current affairs यानी सेकेंड सितंबर को जो मैंने current affair में आपको इनकी दो बुक्स के नाम बताए थे, मैं उम्मीद करती हूँ आपको वो याद होंगे और आप वो मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँगे। ठीक है, तो ये थे हमारा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। और अगर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूँ तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the person who has written the book named the big thoughts of little love. तो इसका आंसर है करण जौहर। करण जौहर जी ने अभी एक बुक लिखा है the big thoughts of little love. इन्होंने अपने ट्विंस को वो बुक डेडिकेट की है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, India has been ranked at which position in the global innovation index. तो इसका आंसर क्या है? 48। इंडिया का रैंक कितना आया है? 48। और ये इंडेक्स रिलीज किसने किया था? वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन। किसने? World intellectual प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन ने, ठीक है। इंडिया का रैंक कितना आता है? 48 इसमें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, cabinet has approved which mission for civil services capacity building? तो इसका आंसर है मिशन कर्मयोगी। मिशन कर्मयोगी कैबिनेट ने अप्रूव किया है for civil services and capacity building के लिए। और ये मिशन कर्मयोगी अनाउंस किसने किया था? हमारे यूनियन मिनिस्टर प्रकाश जावड़ेकर, ठीक है। यूनियन मिनिस्टर कौन? प्रकाश जावड़ेकर जी ने इस स्कीम को अनाउंस किया था। उन्होंने उनका कहना था कि मिशन कर्मयोगी एम करता है ताकि इंडियन सिविल सर्वेंट को वो more creative, constructive, imaginative, proactive ये सब बना सके, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो who got 6 month extension as the chairman, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये वाला नाइन्थ क्वेश्चन भी मिशन कर्मयोगी और ये वाला क्वेश्चन बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये वाला यूपीएससी और एसएससी, ठीक है, यूपीएससी और एसएससी के पॉइंट से है और ये वाला बैंकिंग, यूपीएससी और एसएससी तीनों के पॉइंट से इंपॉर्टेंट रोल करता है। तो who got the 6 month extension as the chairman of central board of direct taxes CBDT? तो इसका 6 मंथ का एक्सटेंशन कौन से चेयरमैन को मिला है? वो है प्रमोद चंद्र मोदी। प्रमोद चंद्र मोदी को 6 मंथ का एक्सटेंशन मिला है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम current affair की बात करें तो how much was the amount extended by the Japan to India as emergency loan to fight COVID nineteen pandemic? तो आंसर क्या है? जापानीज येन है 50 बिलियन, 50 बिलियन जापानीज येन उन्होंने एक्सटेंड किया है। कितना? 50 बिलियन जापानीज येन इन्होंने एक्सटेंड किया है ताकि इंडिया को कोविड नाइन्टीन में लड़ने में वो मदद कर पाए, ठीक है। नेक्स्ट हम क्वेश्चन की बात करें तो Which country plans to unveil the bronze statue of Doctor Dwarkanath Kotnis? तो इसका आंसर है चाइना। अच्छा, ये द्वारका डॉक्टर द्वारकानाथ कोटनिस ये हैं कौन? ये one of the 5 Indian physician थे जो कि डिस्पैच हुए थे फॉर सीनो जापानीज वॉर, ठीक है। सीनो जापानीज वॉर के लिए ये डिस्पैच हुए थे और ये वॉर हुई कब थी? 1938 में, ठीक है। उस टाइम पे जो चाइना का लीडर था वो कौन था? मेओ, ठीक है, मेओ जेडोंग।
ठीक है, माओ जेडोंग। ठीक है, इन्होंने जो डॉक्टर द्वारकानाथ कोटनीस है, इन्होंने अपनी एक्सीलेंस मेडिकल फैसिलिटी वहाँ पे प्रोवाइड की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो what is the contradiction in India's GDP growth in Q1 of fiscal year 21 April to June 2020 as per data release by National Statistical Office. ठीक है, ये डेटा किसने रिलीज किया था? नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस ने। तो इसका आंसर क्या है? 23.9%। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें हम तो Hemant Khatri assume charge as the chairman and managing director of which public sector company with effect from September 1, 2020? तो इसका आंसर क्या है? हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड। ठीक है, हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड के चेयरमैन बने हैं एंड मैनेजिंग डायरेक्टर बने हैं कौन? हेमंत खत्री। कब से हैं वो? सितंबर 1, 2020 से। नेक्स्ट current affair की बात करूं तो वो है who is the chairman of the steering committee constituted by central government for green initiatives in the coal sector? तो इसका आंसर क्या है? वी के सरस्वत। अब हम बाकी current affair के टेस्ट की बात करें तो हमारा अभी ये current affair जितने भी हैं ये आप मुझे क्वेश्चंस में फॉर्म बना दिए हैं, ऑप्शंस यहाँ पे आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। ठीक है, who has author the book title Presidential Year? आपके ऑप्शन ये रहे। ठीक है, स्क्रीन को पॉज करें और अपने याद रख लें कि ये आंसर इसका क्या है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या है? बी प्रतिभा पाटिल। ठीक है, अगर इसका आंसर आप सही बता पा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। ये मैं आपको याद दिला दे रही हूँ कि ये क्वेश्चन का आंसर ये है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो इंडिया ने ब्लॉक किया how many mobile apps on September 2 2020? तो इसके आंसर्स ये ऑप्शन में है और आंसर क्या है? सी 118। ठीक है, मैंने अभी आपको रिसेंटली बताया कि हमारा कितने ऑप्शन में कितने सितंबर 2 2020 को कितने ऐप्स बंद किए गए हैं, 118। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो which nation has refuse to join WHO led international efforts to develop and distribute the COVID nineteen vaccine? तो इसका आंसर क्या है? सी यूएसए। ठीक है, यूएसए ने साफ मना कर दिया कि वो डब्ल्यू एच ओ से कोई भी इंटरनेशनल एफर्ट्स होंगे या डब्ल्यू एच ओ कोई भी काम करे उसमें वो अपना कोई फर्दर काम या कॉपरेट नहीं करने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं तो who became the first Indian to enter the second round of Grand Slam singles event in the last 7 years? तो आपके ऑप्शन ये रहे। ठीक है, अब स्क्रीन को पॉज करें, 5 4 3 2 1, 5 सेकंड का आपको टाइम मिलेगा और इसके में से आपको आंसर बताने हैं। तो इसका आंसर क्या है? सुमित नागल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है which state has decided to set up exclusive anti theft electricity police station ठीक है, ये जो anti theft electricity police station है, ये कौन से स्टेट ने डिसाइड किया है? तो आपके ऑप्शन ये रहे। इसका आंसर क्या है? डी उत्तर प्रदेश। ठीक है नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो which Indian renewable company has been ranked the world's number one in solar energy capacity तो इसका आंसर क्या है? सही कहा, अदानी ग्रीन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो name the person who has written the book named the big thoughts of little love. तो आपके ऑप्शन ये रहे। आंसर क्या है? B Karan Johar. Next question की अगर मैं बात करूं तो India has been ranked at which position in the global innovation index 2020? आपके ऑप्शन ये हैं। सही कहा, आंसर क्या है? 48। Cabinet has approved which mission for civil services capacity building? तो आपके ऑप्शन ये रहे। मिशन कर्म योगी। मिशन कर्म योगी कैबिनेट ने अप्रूव किया है for civil services capacity building के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है who got 6 month extension as the chairman of Central Board of Direct Taxes CBDT? तो आपके ऑप्शन ये हैं और इसमें से आंसर क्या है? सही कहा, C Pranod Chandra Modi. Very good. अगर आप इसका आंसर सही दे पा रहे हैं तो करंट अफेयर की पीडीएफ आपको शाम के पाँच बजे मिल जाएंगी। ठीक है, ये अपने फ्रेंड्स के साथ आप पीडीएफ शेयर कर सकते हैं, उन्हें बता सकते हैं कि आप ये चैनल को शेयर करें, ठीक है, और सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, how much was the amount energy extended by the Japan to India as emergency loan to fight COVID nineteen pandemic? तो आपके ऑप्शन ये हैं। तो इसका सही आंसर क्या है? D Japanese yen, 50 billion Japanese yen का वो एक्सटेंड कर रहे हैं लोन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है which country plans to unveil the bronze statue of doctor Dwarkanath Kotnis? तो इसका आंसर क्या है? डी चाइना। ठीक है, डॉक्टर द्वारकानाथ कोटनिस कौन थे कि वो one of the five Indians थे जो कि डिस्पैच हुए थे सीनो जापानीज वॉर के बाद, और ये वॉर कब हुई थी? 1938 में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what is the contradiction in what is the contraction in India's GDP growth in Q1 of five, uh, fiscal year 21 April to June 2020 as per data released by National Statistical Office? तो आपके ऑप्शन ये रहे, आंसर क्या है? सही कहा, सी 23.9%। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो Hemant Khatri assume charge as the chairman and managing director of which public sector company with effect from September 1, 2020? तो आपके ऑप्शन सही आंसर क्या है? ए, हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड। ठीक है, और आज का last question, Who is the chairman of the steering committee constituted by the central government for green initiatives in coal sector? तो आपके ऑप्शन ये हैं और आंसर क्या है? वी के सारस्वत। तो 15 में से आप खुद को सेल्फ टेस्ट दे सकते हैं कि आपको कितने मार्क्स आए। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक, अ, subscribe करें, साथ ही में जो नीचे दिया हुआ ग्रे बटन है उसे लाइक करें और उसे ब्लू कर दें। ठीक है, साथ ही में subscribe करते करते बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आप चैनल की कोई भी अपडेट को मिस ना कर सकें। Thanks for watching. जय हिंद।